Hi beautiful angels, welcome to the divine family. मेरा नाम Renu है और मैं आशा करती हूँ कि आप सब लोग खुश होंगे, सुखी होंगे। और सबसे पहले happy birthday and happy anniversary to all of you जो आज सेलिब्रेट कर रहे हैं। May God bless you lot of health, wealth, happiness and abundance. तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग से। कैसा रहेगा आज का दिन है, क्या है कृष्णा और एंजल मैसेज आप लोगों के लिए। तो सबसे पहले कृष्णा का मैसेज है आप लोगों के लिए जिस पर आप फोकस कर सकते हो आज। डोनेट, अपना दिन जो है बेटर बनाने के लिए, पॉजिटिव एनर्जी को अट्रैक्ट करने के लिए कुछ ना कुछ ऐसा कीजिए, किसी ना किसी की हेल्प कीजिए, ताकि आप जो है जो भी कर रहे हो उसमें और ज़्यादा ब्लेसिंग्स अट्रैक्ट कर सको अपनी लाइफ में। जो भी आप करना जा रहे हो या जो भी मैनिफेस्ट कर रहे हो, और अदरवाइज भी हेल्थ के लिए, वेल्थ के लिए, अबंडेंस के लिए आप अट्रैक्ट कर सको पॉजिटिविटी को यूनिवर्स की तरफ से। तो डोनेट कीजिए, हेल्प कीजिए, किसी ना किसी तरह से किसी ना किसी की हेल्प कीजिए। तो स्टार्ट करते हैं move forward ten of wands, four of swords के साथ। यहाँ पर है कहीं ना कहीं आप सीख गए हो कि आप क्यों इस सर्कल्स में फंसे रहते हो, क्यों घूम फिर के आप वहीं पे आ जाते हो, कौन से पैटर्न्स हैं जो आपको तोड़ने की ज़रूरत है, कौन से वो बिलीव्स हैं जो आपको अब और सर्व नहीं करते हैं, या कुछ भी लाइफ में कौन से रिश्ते, कौन सी बातें, कौन से बिलीव्स, कौन से पैटर्न, वो क्योंकि ये सबके लिए अलग-अलग वर्क करेगा, राइट। तो क्या चीज़ें हैं जिनको आपको छोड़ने की ज़रूरत है, रिलीज़ करने की ज़रूरत है, यहाँ पर वो समझने की आप कोशिश कर रहे हो। इवन ये छोटी से छोटी बात हो सकती है कि हाँ ये रूटीन में मेरा सारे काम नहीं हो रहे, मुझे रूटीन चेंज करने की ज़रूरत है, या एक बड़ी वो हो सकती है कि हाँ मुझे ये रिश्ता सर्व नहीं कर रहा है, मुझे स्ट्रेस दे रहा है, सिर्फ इसमें आप ही जो है आप यू नो फुली डेडिकेटेड हो, लेकिन दूसरे पर्सन की तरफ से कोई भी उसमें पार्टिसिपेशन नहीं है, तो उस वजह से भी कोई ना कोई ऐसी चीज़ जो आप बहुत अच्छे से समझ रहे हो और रेडी हो उस पार्ट पैटर्न को तोड़ने के लिए, अपने खुद में भी इम्प्रूव लाने के लिए और इम्प्रूवमेंट लाने के लिए और रिलीज़ करने के लिए अपनी लाइफ से जो अभी और आपको सर्व नहीं करता और बार बार आपको टेन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी में लेके जाता है। अदरवाइज आज आपको बहुत ज़्यादा काम ना करके थोड़ी सी ब्रेक भी लेनी है। शायद आप थोड़ा सा मेंटली स्ट्रेस हो रहे हो, क्योंकि जब हम लोग कुछ बातों को बार बार सोचने लग जाते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है, तो कई बार जो है हम लोग आ, बहुत ज़्यादा हैवी फील करते हैं, क्योंकि एकदम से रिलीज़ करना भी पॉसिबल नहीं होता कि आज आपने सोचा तो आज ही आप रिलीज़ कर पाओगे उन हैवी एनर्जीज को, क्योंकि थोड़ा समय लगता है। बट डेफिनेटली आप फॉरवर्ड मूव कर रहे हो, अकेले खुद के लिए जीना सीख गए हो, अकेले आगे बढ़ रहे हो, खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी, खुद की लाइफ की, खुद के पैटर्न्स की, वो रिस्पॉन्सिबिलिटी आप अकेले ही उठा रहे हो। यहाँ पर आपको हीलिंग की भी ज़रूरत है साथ साथ में, जिस तरह से भी आप जितना जितना रिलीज करते जाओगे उतना उतना आपको हील भी करना है। तो हीलिंग के लिए समय निकालिए, थोड़ा सा रेस्ट कीजिए, नैप लीजिए, अपने आप को बहुत ज़्यादा ओवरबर्डन नहीं करना है आज आपको, क्योंकि आप बहुत कुछ आपकी लाइफ में चल रहा है right now, mentally level, mental level पे, फिजिकल, इमोशनल लेवल पर। नेक्स्ट वन है फाइंडिंग द पाथ। यहाँ पर है two of pentacles, ace of swords, जो बहुत पॉजिटिव एनर्जी है। यहाँ पर आपको यूनिवर्स बोल रहा है कि मैं आपको अपॉर्चुनिटीज, आइडियाज दे रहा हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं आपको ही खुद का ड्राइवर, अपनी लाइफ का ड्राइवर बनना है और अपनी पाथ को ढूंढना है, अपने रास्ते को बनाना है। यहाँ पर हो सकता है आपके पास आज दो अपॉर्चुनिटीज आए या दो जॉब हैं, या आप सेकंड जॉब, आपके पास एक जॉब है लेकिन सेकंड जॉब, कोई क्रिएटिविटी, कोई चैनल, कोई कुछ स्पिरिचुअलिटी, कुछ स्टार्ट करना चाहते हो या स्टार्ट कर पाओगे, कुछ ना कुछ आप कर पाओगे, क्योंकि आप बहुत अच्छे से बैलेंस भी कर पा रहे हो, बहुत चीज़ों को अच्छे से समझ रहे हो। और ये स्टेप्स जो हैं, ये आइडिया, ये स्टेप्स आपको दिए जा रहे हैं यूनिवर्स की तरफ से, लेकिन इन स्टेप्स पे चढ़ना आप, आप ही को है, यानी कि प्रोग्रेस करनी, हार्ड वर्क करना, एक्शन लेना, वो यहाँ पे ज़रूरी है कि मैं तेरे को यूनिवर्स की तरफ से कि मैं आपको रास्ता देता हूँ, मैं आपको ये स्टेप्स देता हूँ, मैं अपॉर्चुनिटीज़ देता हूँ, आइडियाज़ देता हूँ, लेकिन काम तो आप ही को करना है, ये स्टेयर्स तो आप ही को चढ़नी है। यहाँ पर आपको वो रास्ता बनाना है, वो रास्ता बनाना है आपको अपनी मंजिल, अपनी डेस्टिनी के लिए। यहाँ पर आप अपने ही लाइफ के ड्राइवर हो, तो ये समझ जाइए और लग जाइए इस जो भी ये रास्ता आपको दिया जा रहा है यूनिवर्स की तरफ से। सो बेबी स्टेप लीजिए और धीरे-धीरे आगे बढ़िए, तो यहाँ पर कामयाबी है, डेफिनेटली सक्सेस है जो भी आप करने जा रहे हो। कई लोग जो है सेकंड जॉब एक या फिर कोई नया कुछ काम, एक काम वो कर रहे हैं, कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं, तो यहाँ पे है कि आप कर पाओगे, बैलेंस है यहाँ पर, बैलेंस बना पाओगे, सो डरने की ज़रूरत नहीं है। ये शायद अपॉर्चुनिटी भी आपको यूनिवर्स की तरफ से आ रही है, तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, आप स्टार्ट कर सकते हो जो भी आप करना चाह रहे हो। लास्ट वन है यहाँ पे वे ऑफ फेथ। यहाँ पे मुझे बहुत सारे सीड्स नज़र आ रहे हैं, बीज है आपके पास बोने के लिए, ग्रो करने के लिए।
क्योंकि बहुत सारी यूनिवर्सल कम्युनिकेशन यहाँ पे आइडियाज़ हैं, लेकिन आप बहुत ज़्यादा जल्दी में हो, इम्पेशंस हो रहे हो। ये एकदम से जो बीज है अगर आप बोओगे, ध्यान रखोगे, इनका पानी दोगे, काम करोगे, ये फिर भी एकदम से पेड़ नहीं बन जाएंगे, इनको समय लगेगा। Divine टाइमिंग की ज़रूरत है यहाँ पे, पेशेंस रखने की ज़रूरत है। आप अपना काम कीजिए, ये जो बीज हैं, ये आइडियाज़ हैं, उनके ऊपर आप काम कर सकते हो, लेकिन बी पेशेंस। फेथ की यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, पेशेंस और फेथ की। कोई ऐसा कम्युनिकेशन हो सकता है आपका आपका किसी के साथ, जो आपको कोई नया मैसेज, कोई नया आइडिया या एक मॉरल सपोर्ट आपको मिले। जैसे आपको कोई, आप क्लियर नहीं थे अपने पाथ के लिए या अपना कुछ स्टार्ट करने के लिए, जो भी आपके पास आइडिया था, तो किसी ने आपको सपोर्ट किया मॉरली, आपको समझा, आपको बताया, गाइड किया, तो उससे जो है ना आपका फेथ अपने ऊपर, कॉन्फिडेंस आपका बढ़ रहा है यहाँ पर। या यूनिवर्स के ही जो आइडियाज़ आपके आ रहे हैं उनके बारे में आप सोच रहे हो, उनके बारे में एक्शन ले रहे हो, जिस वजह से आप ये एक न्यू बिगनिंग और एक you know faith अपने ऊपर और यूनिवर्स के ऊपर फेथ, जाए शायद पास्ट में आपने नहीं किया अपने ऊपर विश्वास, दूसरों पर करते रहे विश्वास, तो यहाँ पर अपने ऊपर फेथ और uh, जो है कॉन्फिडेंस आपका बढ़ रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। एंजल मैसेज देख लेते हैं आप लोगों के लिए आज के लिए। एंजल मैसेज है आप लोगों के लिए कि फेजेस एंड साइकिल्स, ये सब जो ये पूरी रीडिंग ही है ऐसी कि बहुत सारे फेजेस, बहुत सारे साइकिल्स आप खत्म कर रहे हो। जितना आप रिलीज करोगे, फुल मून आप देख रहे हो यहाँ पर, जितना आप रिलीज करोगे उतनी ही न्यू एनर्जी को आप इनवाइट करोगे अपनी लाइफ में। तो डरिए मत, जब भी आपको कुछ रिलीज करना पड़े, छोड़ना पड़े, let go करना पड़े, डरिए मत बिल्कुल भी। विश्वास रखिए यूनिवर्स पे कि वो आपके लाइफ में कुछ बेटर ही अपॉर्चुनिटीज भेज रहा है। So there is a beginning within every ending, illusions are revealed and released. ये यहीं पे मैंने आपको बोला ना, ये इल्यूजन्स में आप फंस रहे हो, यहाँ पर आपको पता लग रहा है कि क्या क्या चीजें मेरे को बदलनी है, वही आप बदल पा रहे हो। क्योंकि अगर आप बदलोगे नहीं, तोड़ोगे नहीं इस पैटर्न को, तो नया कैसे कुछ स्टार्ट कर पाओगे, न्यू बिगनिंग कैसे होगी, ग्रोथ कैसे देख पाओगे, अबंडेंस कैसे देख पाओगे। तो ये थी आज की रीडिंग आप लोगों के लिए। पर्सनल रीडिंग के लिए और टैरो सीखने के लिए कभी मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल एड्रेस हमेशा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होता है। Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much for watching and have a good day.